अनुज माथूर ने कहा कि 15 अगस का ये दिन विशेश है क्योंकि लंबे संगर्श के बाद हमें आजादी मिली है इसके लिए हमने अनेक बलिदान दिये है और साथी उन्होंने कश्मीर से धारा 370 हटने पर बोलते हुई कहा कि कश्मीर घाटी से 370 हटने के बाद वहां तरक् कर्याठको की संख्या में भी भड़ोत्री हुई है वही रिटायर मेजर जनरल माथूर ने बांगलादेश में बिगड़े हालातों पर भी अपनी प्रतिक्रिया दिया और कहा कि बांगलादेश में जो घटना करम हुआ उसमें पाकिस्तान समेट कई देशों का हाथ है सुनि में से एक अनुज माथूर हमारे साथ है सेना के अधिकारी रहे हैं उनसे बात करते हैं सर इस आजादी को किस तरह से आप देखते हैं देश मनाराय चारो तरफ खुशियों की लहर देखिए जो पंदरागास 1947 को हुआ वो एक बहुत लंबे संगरश के बाद हमें वो आजादी मिली थी अक्सर हम ये बात सुनते हैं कि देदी हमें आजादी बिना खड़क बिना धाल मेरा ये मानना है और बहुत फर्मली मेरा मानना है कि वो भी एक तरीका था लेकिन आपन आजादी की प्रापती के लिए सुतंतरता प्रापती के लिए नबे वर्सों तक सतत संगरश किया 1857 से लेकर के और 1947 तक और उस सतत संगरश में अनेक लोगों ने अपने प्राण नियोचावर किये सर्वच बलिदान दिया और उनकी तपस्या उनके बलिदान और उनके इस मैं ये कहूँ कि अगर सही माइने में कहीं सुतंतरता है इस देश में इस विश्व में बहुत कम जगा सही माइने में सुतंतरता आपको मिलती है जहां आपके हर प्रकार के फंडमेंटल राइट्स हैं फंडमेंटल डूटी हैं सब कुछ हैं वो हमारे देश में हैं आप जो ज अच्छे स्वतंत्र और लोकतांत्र एक देश में निवास कर रहे हैं। सर बांगलादेश में जिस तरह का घटना करम अभी हुआ डेमोक्रेसी को वहां से हटा दिया गया, एक तरह से जनता ने विद्रो किया, आप किस तरह से देखते हैं। देखिए, बांगलादेश का जन्म उनने सो इकतर में, मैं थोड़ा सा आपको इसका इसका बैकगरण बताऊंगा, उनने सो इकतर में हुआ और उसके लगभग तुरंत बात, उनने सो चोटर से पिचतर में जिस शक्तिने बांगलादेश को सवतंतर करवाया, आजादी दिलव उसको अस्तित्व में लाए, उनका और उनके पुरी परिवार का की हत्याओ कर दी गई, तो पाकिस्तान को सबसे बड़ी समस्या, उनकी हमेशन सबसे बड़ी समस्या यही रही है, कि 1971 के युद्ध में, उनके दो टुकडे हुए, पहली बात, और उनके लगभग, एक लाग हिस्ट्री में सबसे शर्मनाक आत्मसा पर्ण की गटना है, तो यह बात पाकिस्तान कभी भी पचा नहीं पाया, तो पाकिस्तान लगातार 1971 के बाद से ही इस परकार के प्रयास कर रहा है, वहाँ पर, बांगलादेश में, कि उसको वहाँ से, वहाँ पर, वहाँ पर किसी तर की सरकार की दौरा चुनी गई सरकार थी, जो कि भारत की, पंगलादेश की आजादी में, भारतिय सेना के साथ कंदे से कंदा मिला करके उन्होंने लड़ाई लड़ी, इनफैक्ट वह लड़ाई उनкихी थी, भारतिय सेना नहीं उनकी मदद करी, और उनको तेरा दिन की लाट विस्तारवाद है और चीन की विस्तारवाद की जो वहाँ पर परिष्टेतियां हैं उन से उन्होंने प्रियास किया था कि वो बंगलादेश को भी अपने डेट ट्रेप में डाल करके और वहाँ पर भी अपना पूरा प्रभुत्व बना लें। वज़त दो हैं चीन भारत को चारों और से क्योंकि चीन का मकाबला भारत वर्ष से है एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्ट स्ट्रेटेजी होती है वो चीन भारत वर्ष को चारों और से घेरना चाता है उसने पाकिस्तान पे अपना प्रभुत्व जमा लिया है नेपाल को अपनी तरफ करने का प्रयास कर रहा ह म्यानमार को अपनी तरफ कर लिया है, नीचे मौलदीव से हैं, स्री लंका है, हर प्रकार से, तो उसी प्रकार से वो मंगला देश में भी अपना पूरा प्रभत्व जमाना चाता था, अपने बेल्ट अंड रोड इनिशेटिव के द्वारा, वहाँ पर अपनी छाप लगाना और कई अनेक फरीकी राष्टरों के तरह हादम कर लेगा, तो उन्होंने चीन से दूरी बनाना शुरू किया, यह दूसरी बात, बहुत इंपोर्टन बात है, आपको समझने किया बशकता है, और इसमें एक जो आइसिंग अंदी केक अगर मैं कहूं, वो यह था कि एक बहु इसको चीन को इससे नाराज की थी, तो चीन का भी इसमें बहुत बड़ा खात है, जो वहाँ पर हुआ, तीसरी चीज़, तीसरा खिलाडी प्लेयर है इसमें, वो है अमेरिका, एक यहाँ पर सेंट मार्टन करके आइलेंड्स हैं, जो बंगला देश के हैं, उन सेंट मार्ट क्या चाहता था, कि वो भारत और चीन दोनों को एक साथ काउंटर कर सके, एक बात हर बार मैं बहुत आता हूँ, कि सबसे बड़ी चीज़ है कि अंतरराष्ट्रे संबंधों में ना कोई पर्मनेंट फ्रेंड्स होते हैं, ना कोई पर्मनेंट एनिमीज होते हैं, सिर्फ पर करना चाहता है, अमेरिका, और साथ ही साथ चीन को तो करना चाहता है, मैंनमार में उनकी प्रेजिंस चाहिए, तो इस वज़ा से ये जो आइलेंड था, ये बहुत इंपॉर्टन आइलेंड था, उन्होंने ये आइलेंड मांगा, जिसको की शेख अजियन वाजिद के सरकार ने मना कर दिया, इन तीनों का एक मिला जुला पर इस परकार का वहां पर इस्तिती हुई, और फिर ये रिजर्वेशन वाला शुरू हो गया कि अंदोलन, और इसी अंदोलन का फाइदा उठाते हुए, आई एस आई, जमाते इसलामी, कुछ चीन का सपोर्ट, कुछ अमेरिका का बाहर से सपोर्ट, और तमाम वो तमाम चीज़े मिल करके, और इस अंदोलन को उन्होंने इस परकार का रुख दिया, जिससे की शेख हजिना को स्टीफा दे करके, और वहां से सेफ पैसेज लेके भारत बर्श आना पड़ा, तो ये जो बंगला देश में हुआ है, उसकी मुख्य वजहें, आपको अगर लग रहा होगा कि ये चातर अंदोलन ने वो नहीं है, मुख्य वजहें, पाकिस्तान खास करके जमाते इसलामी, जमाते इसलामी वो पार्टी है, जिसने जब बंगला देश का स्ट्रगल चल रहा था, उनका युद्ध चल रहा था उन ने शुकतर में, तब भी जमाते इसलामी ने पाकिस्तान की सेना को मदद करी थी, ये बात आपको समझने की आवर शक्ता है, तो ये पूरी तरह से पाकिस्तान परस्त पार्टी है, और एक टेरिस्ट, मैं यह कहूँँगा, टेरिस्ट पार्टी तो नहीं, लेकिन हाँ, एक extremists की party है तो ये आप देखेंगे कि उनका ISI का मिलाप, Bangladesh National Party का मिलाप और ये सब चीज़ें मिलकर के चीन और अमेरिका के support से ये इतना बड़ा हाथसा हुआ। जिस प्रकार की हरकत, जिस प्रकार की परिष्टिती बंगलादेश में आज बनी हुई है, उससे आप ये निश्चत मान लीजिए कि ये कोई छात्रा अंदोलन नहीं है, छात्रा अंदोलन था, वेज़रेशन खत्म हो गया, उन्होंने कहा आप इस्तिफ़ा दिये, उन्होंने इस्तिफ़ा दे दिया, उसके बाद समाप्त हो जाना चाहिए था, ये समाप्त नहीं हो रहा, आज भी चल रहा है, और चलता रहेगा, उसकी वज़ा सिर्फ साफ है कि पाक परस्त, टेरर परस्त, जो आतंकवादी पार्टियां हैं, आतंकवादी लोग हैं आतंकवादी, जो इस्लामिस्ट्स हैं, जो में एक तो रेडिकल इस्लाम, ये रेडिकल इस्लाम का महाँ पर एक दम से परभाव हुआ है, जो को पहले से था, लेकिन वो गर्वर्मन्ट की वज़ा से थोड़ा ठंडे बस थोड़ा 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 चेक में था, वो अदम से ओपर करके सामने आ गया है, और जीस प्रकार से माइनौरिटी को निशाना बनाई जा रहा है, जीस प्रकार से नाट rebellी माइनौरिटी जो अवामे लीग पार्टी है, उसके नेतां, वो चाहें किसी भी धर्म के हों, चाहें वो इस्लामिस्ट हों चाहें वो क्रिश्चन हिंदू किसी भी धर्म के हों उनको निशायना बनाया जा रहा है तो हर वो चीज जो बंगलादेश की लिबरेशन से तालुक रखती है जमात इसलामी क्योंकि ये पाकिस्तान परस्त पार्टी है पाकिस्तानी पार्टी है इसलिए उनको खतम कर देना चाहती है एक बहुत बड़ा एक म्यूजियम बना हुआ था वहां पर मैनिफेक्ट्स वो बने हुए थे उनको भी तोड़ा गया है जहाँ जहाँ शेख मुजब बनेमान की प्रतिमाई थी उनके तस्वीरें थी उनको हर वो चीज़ जो कि उस स्ट्रगल से तरलुग रखती है उसको तबाह और बाद किया जा रहा है ये किसी भी किसम से छातर अंदूलन नहीं है ये पाकिस्तान और पाकिस्तान परस्ट आतंक पसर परस्ट पसंद पार्टियां इसको माँपर अंजाम दे रही है सर जम्बू कस्मीर में धारा 370 हटाई गई उसके बाद भी लगातार जो पाकिस्तान की और से भी जो हमले लगातार हो रहे हैं कुछ लोग है उनको भेजा जाता है वहाँ पर लगातार सेना की मुटभेड होती है किस तरह से देखते हैं देखिए इसको में दो अलग अलग चीज़े हैं आपका जो प्रशन है उसमें दो अलग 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 चीज़े हैं पहली चीज़ धारा 370 का हटना उसका क्या प्रभाव हुआ धारा 370 के हटने के बाद से कश्मीर में खास करके कश्मीर घाटी में लगातार लगातार अनवरत परकार से तरक्य हो रही है, वहाँ पर लगातार वहाँ पर प्रोग्रेस हो रही है, वहाँ पर और अलिंडे इंस्ट्टूट अफ मेडिकल साइंसे इस खुल रहे हैं, लोग बाद मैंने इस कश्मीर घाटी को पहले देखा है, और 2022 और 2023 में मैं दोबारा गया हूँ उसी कश् गाटी में 11 बजे तक 12 बजे तक चहल पहल आपको देखने को मिल रही है, बिस्नस एक्टिविटी देखने को मिल रही है, जिस खाटी में तिरंगा देख नहीं पाते थे लोग, उस खाटी में आज वहाँ के चात्र बच्चे, बच्चियां, राजनेतिक, सब लोग आकर के तिरंगात में लेकर के और अपने आपको भारत का सफूर, भारत का किद बनाते हैं, तो 370 के हटने के बाद से लगातार महाँ पर परगती हुई है, लगातार महाँ पर सैलानियों की संक्या में बढ़ावा हुआ है, लगातार महाँ पर महाँ के लोगों को डिवलप्मेंट देखने को सालों बाद डिवलप्मेंट देखने को मिला है, तो ये ये बात होगी, आप देखें किस प्रकार से हाइस ट्रेल वे ब्रिज बना दिया है, वहाँ पर ट्रेन्स चल रही है, आप सबसे बड़ी समस्य है, वहाँ से उनके गुड्स को बहाँ रेस्ट और दी कंट वोटिंग परसेंटेज कई और राज्यों से बहतर रहा, 58% लोगों ने वोट किया, लोक सबा के इलेक्शन में ये कश्मीर के लोग कभी बाहर नहीं निकलते थे, मैंने देखा है अपने आप, विधान सबा और ग्राम पंचाय के इलेक्शन में फिर भी वो लोग आके बाह वोट देना थे, लेकिन लोक सबा में आज ये परिवर्दन देखा, ये पाकिस्तान को नहीं पच रहा, दूसरा, वहाँ पर 370 हट के 5 साल हो गए, कुछ नहीं हुआ, पाकिस्तान को नहीं पच रहा, वहाँ पर अमरनात यात्रा सुचारू रूप से, बिना किसी अर्चन के चल रही है, पाकिस्तान को नहीं पच रहा, वहाँ पर टूरिजम बढ़ रहा है, दो 2.1 करोन टूरिस्ट आया है पिछले साल, वो पाकिस्तान को पच नहीं रहा, तीसरी बात, पाकिस्तान के खुद के जो इंटरनल सिच्वेशन है, वो खराब से खराब होती जा रही है, लगभग जंग का महौल है, खिबर फक्तोन खुआ में लगातार पाकिस्तान पर, पाकिस्तान के सेना पर और पाकिस्तान के जो हो है, गवर्मेंट ऑफ और और हमले हो रहे हैं, पियो जेके, जहां की आवाज इन्होंने पूरी तरह नहीं दबा रखी थी, आज वहाँ आव जा रहा है, और पाकिस्तान जहां का तहां है, और एकनोमिक मेस में, एकनोमिक क्राइसिस में है, आज की तारीख में लोगों को पैस खाने को आटा नहीं है, पेट्रोल की किमते जमीन आसमान को चूर रही है, डॉलर तीन सो रुपे प्रति डॉलर हो गया है, तो पाकिस्ता इतना जादा बॉखलाया हुआ है कि वो किसी ना किसी प्रकार से अपना अटेंशन यहां डाइवर्ट करना चाहते है किसी ना किसी प्रकार से वो ये सिद्ध करने का प्रयास कर रहे हैं कि भारत वर्ष में 370 हटने के बाद से कोई तबदीली नहीं आई लेकिन इतनी तबदीली आई है आप मुझे बताएं 2023 और 2024 में कुल मिला करके पत्थर बाजी की घटनाएं कितनी हुए शून ने शून ने तो ये जो आपको थोड़ी बहुत खरकत दिखाई दे रही है वो इसलिए है कि पागिस्तान नहीं चाहता कि अमर्नाथ यातरा सुचारल रूप से चले पागिस्तान नहीं चाहता कि जम्मू कश्मीर रियासत में इलेक्शन चुनाओ हो पागिस्तान नहीं चाहता तो उन्होंने दबाव बढ़ाया है अब ये भी प्रशनाता है कि जम्मू के इलाके में जो कि पिर पंजाल रेंज के सौथ का इलाका है दख्शन का इलाका है वहाँ क्यों बढ़ रहेंगे उसके दो-तीन बजा है पहली बजा तो ये है कि घाटी में उनके उपर इतना दबाव है कि वो घाटी में कुछ वर्थवाइल घटना कर नहीं पा रहे हैं तीन टियर में डेपलॉइमेंट होता है काउंटर इंफिल्ट्रेशन ग्रिट जो इंफिल्ट्रेशन को रोकता है वहाँ से वो इंफिल्ट्रेट नहीं कर पा रहे हैं काउंटर टेरर ग्रिट वहाँ बेसिस बना करके आपके सेना के टुकडियां और पुलिस की टुकडियां वहाँ बेसद बिना के रहती हैं वहाँ वो कोई activity नहीं कर पारे और rear area में कोई activity नहीं कर पारे तो वो बहुत पौकलाए हुए है तिसरी बात जो है जब गल्वान घाटी का incident हुआ तो वहाँ पर कुछ अतरिक सेना सेने बलों की आवशक्ता थी तो कुछ सेने बल चमू वाले रीजिन से उठा करके गल्वान के इलाके में shift किये गए एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ जब भी भारतिय सेना सेने बलों को इस परकार shift करती है तो इस बात का पूरा यकीन किया जाता है कि जहां से वो सेने बल खाटाए जा रहे हैं वहाँ पर क्या उसकी सुरक्षा सुनिश्चित की जा सकती है तो यह मैं नहीं कह रहा हूँ आपको कि उनके वहां से जाने के बाद सुरक्षा में कोई कमी आई है लेकिन वो इतना बड़ा फोर्स लेवल यहां से गया तो पाकिस्तान को एक अपर्चिनिटी नजर आई कि मैं इसका लाब हो उठा सकता हूँ इसलिए उन्होंने यहां पर हमले करने शुरू कि बहां देखिए आप पहली बात गाटी में दबाओ दूसरी बार यहां पर थोड़ा सा यूमन इंटलिजनिट क्योंकि जब इस प्रकार से सेनल एक टुकडिया जाती हैं तो जो उनका बेस होता है किसे काम कैसे करते हैं जो बेस बनाते हैं उस बेस से उनका एक इंटलिजन्स नेटवर्क डिवलप होता है उनके पास ख़बरें आती हैं उनके ख़ब तो जब वो हुमन इंटलिजन्स नेटवर्क है अब जब यहां से वो बेसे उटके चले गए तो उस हुमन इंटलिजन्स नेटवर्क में कही ना कहीं कोई ना कोई कमी आई ते से कोई कोई वो नहीं है लेकिन अब उसको पूरी तरह से दुबारा मेरे हिसाब से उसको वापस बिल्कुर नॉर्मल कर दिया गया है और अब ही आप देखेंगे कि जितने भी लोग आ गए हैं वो अब खूरों के पास जाएंगे यह आपने इस चित्मान लीजे देश 15 अगस की खु नाजली देता है और राजस्थान में जो कई ऐसे जिले हैं जहां से वीर सपूतो की संख्या देखी जाती है लगातार जुन-जुनु जैसे जिले हैं वहां से लोग लगातार फोर्सिस में जाते हैं सहीद भी हुए हैं उन तमाम लोगों को इंडिया न्यूज की टीम नव जापर